हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग नया लेक्चर अपना स्टार्ट कर रहे हैं, vegetativepropagation. तो vegetativepropagation या vegetative reproduction के नाम से भी इसे जाना जाता है, मल्टीप्लिकेशन भी हम बोल सकते हैं। क्या होता है, पहली बात तो ये एसेक्सुअल पैटर्न है reproduction का, ठीक है, ये हमें ध्यान रखना है कि ये सेक्सुअल नहीं है, एसेक्सुअल है। कुछ स्पेशल टर्म यूज हो रहे हैं। ये vegetativepropagation या vegetative reproduction प्लांट के केस में हम लोग यूज करते हैं ना। This is the asexual mode of reproduction in case of plant. तो प्लांट के केस में हम लोग यूज कर रहे हैं, नॉट इन सिंपल organism या यूनिसेलुलर एल्गी की बात करें या दूसरे एनिमल्स की बात करें। वजह क्या है, यहाँ पर प्लांट में मल्टी सेलुलर बॉडी है और कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनाइजेशन है। जो सेक्सुअल पार्ट है, जिसको हम लोग रिप्रोडक्टिव पार्ट कह रहे हैं, वो स्पेसिफिक है। एंजियोस्पर्म में स्पेसिफिक है, जिसे फ्लावर के नाम से जाना जाता है, ठीक है। उसके अंदर मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होते हैं। अगर वो पार्ट इन्वॉल्व हो रहे हैं reproduction में तो उसे सेक्सुअल reproduction कहते हैं। उसको छोड़ के प्लांट के जितने पार्ट हैं, चाहे वो रूट हो, चाहे शूट वाला पार्ट हो, यानी लीव्स का पार्ट हो, स्टेम का पार्ट्स हो, ये सभी अगर इन्वॉल्व हो रहे हैं reproduction में और इनसे नया प्लांट बन रहा है, ठीक है, बिना फ्लावर के इनसे सारा पार्ट बन जा रहा है प्लांट का, एक लीफ से पूरी बॉडी प्लांट की नहीं बन जा रही है, रूट से नई बॉडी बन जा रही है प्लांट्स की, ठीक है, तो इसको हम लोग बोलते हैं vegetative reproduction. वेजिटेटिव मतलब somatic part, other than reproductive part को ही हम लोग क्या बोलते हैं, वेजिटेटिव पार्ट। तो आते हैं हम लोग, in this new plant form from vegetative units और प्रोपोग्यूल्स, जिसे हम लोग सोमैटिक पार्ट्स के नाम जान रहे हैं, ऑफ प्लांट्स। अब वेजिटेटिव प्रोपोग्यूल्स या वेजिटेटिव पार्ट्स हैं कौन से? All parts of plant other than reproductive parts और फ्लावर्स। तो फ्लावर को छोड़ के प्लांट के जितने पार्ट हैं, ठीक है, अभी बात हुई रूट हो या शूट वाला पार्ट हो, उन सबको हम लोग किस नाम से जानते हैं, वेजिटेटिव पार्ट। उनसे ही न्यू बॉडी का फॉर्मेशन हो रहा है, न्यू प्लांट बॉडी का फॉर्मेशन हो रहा है। ये वेजिटेटिव पार्ट और इनसे निकलने वाली जो यूनिट्स हैं वो अलग-अलग हो सकती हैं अलग-अलग प्लांट के केस में। जैसे these vegetative propagules obtain from, कहां से हमको मिलते हैं, स्टेम से, लीफ से और रूट से। फॉर एग्जाम्पल ट्यूबर्स, ठीक है, स्टेम से ओरिजिनेट हो रहा है, लीफ से लीव्स बड्स, मार्जिनल बड्स ब्रायोफाइलम के केस में आपको मिलती हैं, ठीक है। उसी तरह रूट्स में देखें एडवेंटिशियस बड्स निकल रही हैं, है ना, एडवेंटिशियस बड्स ये कहां से निकल रही हैं, रूट से आ रही है, जो फिर से आगे चल के न्यू प्लांट बॉडी का फॉर्मेशन कराएंगी। तो बहुत सारे प्लांट्स हमारे ऐसे हैं जो नेचुरली इस तरह से प्रोपोगेट करते हैं, रेप्लिकेट करते हैं तेजी से, बिना फ्लावर आए हुए भी वो रेप्लिकेट कर रहे हैं, अपनी नई प्रोजेनी बना रहे हैं। अब इसका मकसद क्या है, यानी vegetativepropagation का फायदा क्या है, क्यों प्लांट इस पैटर्न को फॉलो कर रहे हैं। एक तो ये फास्ट प्रोसेस है, जल्दी से जल्दी हो रही है, जिससे जो क्वालिटी है वो मेंटेन रहेगी। यानी जो पहला पॉइंट क्या है, फास्ट प्रोसेस है, इसका एडवांटेज अगर हम लोग देखें सिग्निफिकेंस, प्रिजर्व प्योरिटी, तो जो प्योरिटी पेरेंट प्लांट में पाई जा रही है वही प्योरिटी यहां पाई जाएगी। ग्रेजु और क्या होगा, गुड क्वालिटी ऑफ रेसेस बनेंगे, यानी कि जो प्रोजेनी आ रही, जो रेसेस आ रही हैं, जो प्रजाति जिसे हिंदी में कहें हम लोग, वो भी उसी तरह से और अच्छी बनेगी। रेजिस्टेंस भी मिलेगा, ठीक है। अगर पेरेंट प्लांट किसी पर्टिकुलर डिजीज से रेजिस्टेंस शो कर रहा है तो हो सकता है आने वाला प्लांट भी शो करे, लेकिन बहुत हद तक ये सही नहीं है। हम लोग जानते हैं सेक्सुअल reproduction की वजह से ही वैरायटी आती है, वेरिएशन होता है, जिससे इवोल्यूशन और अडेप्टेशन में चांसेस मिलते हैं। लेकिन अगर सेम पैटर्न सेम एनवायरनमेंट हमेशा बना हुआ है तो सेम सिचुएशन आती है तो कोई बहुत बड़ा नुकसान नहीं होता है। नेक्स्ट टाइप्स की बात करें तो दो है, एक नेचुरल मेथड है जिसको हम लोगों को पढ़ना है, और दूसरा क्या हॉर्टिकल्चर मेथड है, ये भी हमको पढ़ना है, जिसमें ग्राफ्टिंग है, कटिंग है, लेयरिंग है, ये अलग-अलग टर्म्स हैं। इंपॉर्टेंट क्या है, vegetativepropagation में एग्जाम्पल्स बहुत सारे हैं, और उन एग्जाम्पल्स में यानी प्लांट्स के एग्जाम्पल और उनमें कौन से वेजिटेटिव प्रोपेग्यूल्स या यूनिट्स पाई जा रही है उनको हमें ध्यान रखना है। कहीं पे सकर पाया जा रहा है, कहीं पे ऑफसेट पाया जा रहा है। तो ये एग्जाम्पल के लिए हमारे पास एक छोटी सी ट्रिक है, इसको अभी हम लोग देखेंगे किस तरह से समझ सकते हैं। बड़ी आसान सी ट्रिक है, बीजीपी, बीजीपी है, बीजेपी नहीं, भारतीय जनता पार्टी नहीं समझिएगा, लेकिन कहने का मतलब थोड़ा अलग से है। बीजेपी, बीजीपी बीएमडब्ल्यू में बैठकर एमपी के साथ जलसा गए, ठीक है। अब हम, अ, बीजेपी ना बोल के यहाँ पे बायो ग्रुप बोलते हैं तो ज्यादा बेहतर होगा, आसानी से समझ में आएगा कि बायो ग्रुप बीएमडब्ल्यू में बैठकर एमपी के साथ जलसा गए। जलसा आप लोग जानते होंगे अमिताभ बच्चन का घर है, तो वहां पे सारे एमपी चले गए, ठीक है। किस, किसमें बैठकर, बीएमडब्ल्यू कार। बीएमडब्ल्यू क्या होती है, कार होती है, काफी हाई क्लास कार है, जानते हैं हम लोग, नहीं जानते तो चलिए जान लीजिए। और ये बायो ग्रुप है, बी से बायो, जीपी ग्रुप समझ लेते हैं। तो अब ये ट्रिक्स से हम कैसे आसानी से समझ सकते हैं। बी से हमारा एग्जाम्पल क्या है, ब्रायोफाइलम, और इसमें जो वेजिटेटिव यूनिट्स या वेजिटेटिव प्रोपिग्यूल्स है जिससे नया ब्रायोफाइलम का फॉर्मेशन होता है उसे बोलते हैं लीफ बड्स। ये मार्जिन पे निकलता है, ठीक है, लीफ की मार्जिन पे। इसी तरह जिंजर में देखें तो राइजोम्स है, पोटैटो में देखें आई बड्स, जो ट्यूबर पे एक्सिलरी बड्स निकलते हैं एक्चुअल में, ठीक है। दूसरा इस बीएमडब्ल्यू में बी से बनाना है जिसमें राइजोम्स हैं, वेजिटेटिव प्रोपेग्यूल्स। ये एग्जांपल्स और नीचे क्या है, सारे वेजिटेटिव प्रोपेग्यूल्स हैं। एम से मेज है और उसका एग्जांपल यहां पे क्या दिया हुआ है, नोट्स, ठीक है, इससे ये प्रोपोगेट करता है। वाटर हाइकेन जिसे टेरर ऑफ बंगाल या इकोर्निया बायोलॉजिकल नेम जो है उसके नाम से जानते हैं, तो ये ऑफसेट के थ्रू प्रोपोगेट करता है, ऑफसेट।
एमपी में मिंट और पाइनएप्पल आप पीएम भी उल्टा कर सकते हैं आसानी के लिए। तो मिंट और पाइनएप्पल में क्या है, सकर है। अब जलसा में आते हैं तो इस पहले वाले जी से ग्रास है, साइनोडॉन, जिसे हम लोग नाम से जानते हैं दूब ग्रास, ठीक है, वो रनर के थ्रू प्रोपोगेट करती है बहुत तेजी के साथ। नेक्स्ट गोवा अमरूद, इसमें टैप रूट है जिससे वो प्रोपोगेट करता है। फ्लावरिंग तो अलग पैटर्न है ये सेक्सुअल reproduction, लेकिन हम लोग वेजिटेटिव प्रोपोग्यूल्स के एग्जाम्पल देख रहे हैं। लिली में देखें तो बल्ब है, स्वेट पोटैटो में फ्लेशी रूट, जैसे एग्जाम्पल दिया हुआ ना फ्लेशी रूट, और देन एगेव में बल्बिल, ये कई बार पूछा भी गया एग्जामिनेशन में। तो ये एक ट्रिक छोटी सी थी जिससे हम लोग आसानी से पढ़ सकते हैं कि बायो ग्रुप बीएमडब्ल्यू में बैठकर एमपी के साथ जलसा गए, ठीक। अब सबसे पहला एग्जांपल हम लोग स्टार्ट करते हैं कि रूट के थ्रू, यहां पे उल्टा थोड़ा सा हो गया, ये नंबर वन हम मान लेते हैं, रूट के थ्रू किस तरह से प्लांट प्रोपोगेट करते हैं। तो दोनों ही तरह के root, both tap root and adventitious root involve in vegetativepropagation, दोनों ही तरह की, चाहे आप टैप रूट की बात कीजिए एडवेंटिशियस रूट की बात कीजिए, दोनों ही इन्वॉल्व होती है प्रोपोगेशन में, इससे नए प्लांट का फॉर्मेशन होता है। जैसे टैप रूट में हम देखें तो टैप रूट इन दलबर्गिया और गुआवा में, अभी एग्जांपल हमने यहां पे देखा है टैप रूट अमरूद के अंदर, तो यहां एडवेंटिशियस बड्स डेवलप होती हैं इस रूट से। टैप रूट, टैप रूट क्या होती है, ये मेन रूट जो आ रही है इससे प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी, इस तरह से रूट सारी निकल रही है, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, टैप रूट सिस्टम, ठीक है। ये मेन रूट आ रही है आपकी प्राइमरी रूट, इससे फिर सेकेंडरी, फिर टर्शरी, इसी तरह से निकलती रहती है। तो ये टैप रूट सिस्टम होगा, ये तेजी से नीचे के डायरेक्शन में ग्रो करेगी। तो इनसे एडवेंटिशियस बड्स निकलते हैं, वही बड्स आगे चलकर क्या करती हैं, न्यू बॉडी का फॉर्मेशन कर देती हैं। Next fleshy root, root tubers जिन्हें कहा जा रहा है, ठीक है, जैसे कि स्वीट पोटैटो में, डहलिया में, इनसे भी एडवेंटिशियस बड्स निकलती हैं जो ग्रो करके न्यू प्लांट बॉडी का फॉर्मेशन करती हैं। जैसे यहां पे देखिए ये ट्यूबर है, रूट ट्यूबर, ये ओल्ड ट्यूबर है, न्यू रूट ट्यूबर्स बन रहे हैं, और यहीं से आपको बड्स यानी न्यू प्लांट का फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है। पहले यहां से बड्स इस तरह से निकलेगी और फिर ये धीरे धीरे ग्रो करेगी, तो न्यू प्लांट बॉडी का फॉर्मेशन हो रहा है किससे, ट्यूबर से। और ये ट्यूबर है एक्चुअल में क्या, रूट है। कैसे रूट, फ्लेशी रूट, इसमें फूड स्टोरेज है, फूड स्टोर किए हुए हैं। तो आज हम लोग फिलहाल रूट पे ही बात कर रहे हैं। इसके आगे स्टेम के कौन-कौन से वेजिटेटिव प्रोपोग्यूल्स हैं या वेजिटेटिव यूनिट्स हैं, लीव्स में कौन-कौन से हैं, उनके क्या एग्जांपल्स हैं। एग्जांपल तो काफी उन्होंने यहाँ पे देख लिया है, लेकिन उनको अलग-अलग हम आगे के लेक्चर्स में कवर करेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं, तब तक के लिए आप लोगों का शुक्रिया।